Good morning friends, welcome to our YouTube channel RC Services. Friends, आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप किसी भी report से कुछ भी अगर filter करना चाहें वो filter कर सकते हैं। That means अगर आपका डाटा एक साल का है, दो साल का या तीन साल का भी होगा तो आप filter लगा के आप उसमें जो भी लिखेंगे उसके रिलेटेड उस एंट्री में अगर कुछ होगा तो वो सर्च कर लेगा। That means आप एक वाउचर एंट्री करते समय जो जो फील्ड आप उसमें एंटर करते हैं उसके रिलेटेड आप जब सर्च करेंगे वो तुरंत वो सारे वाउचर्स को आपको हाईलाइट कर देगा जिस वर्ड को लेके आपने टाइप किया है। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में किस तरह से हम उसको सर्च कर सकते हैं। सपोज ये मेरी एक एंट्री है जिसमें मैंने एक साल का डाटा रखा हुआ है। अब मैं क्या करता हूँ, डिस्प्ले अकाउंट सेल्स रजिस्टर पे आ गया। अब सेल्स रजिस्टर पे आने के बाद मेरे यहाँ पे हर मंथ का एंट्री यहाँ पे ओपन हो गया। फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ सेल्स रजिस्टर पे ही आएँ, आप डे बुक से भी चेक कर सकते हैं, कोई भी report से आप चेक कर सकते हैं। अब यहाँ से मुझे अगर filter लगाना है, मुझे ये भी याद नहीं है किस मंथ का वो एंट्री है या किस डेट का वो एंट्री है, मुझे बस उस एंट्री रिलेटेड कुछ चीज़ें याद है। जैसे कि मैंने जो एंट्री की थी उसको ना मैं डीटीडीसी कोरियर से भेजा था। That means मुझे उस कोरियर का नाम याद है, बट मुझे उस एंट्री रिलेटेड कुछ भी याद नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ राइट हैंड साइड आप देख सकते हैं अप्लाई filter करके एक ऑप्शन है। आप अप्लाई filter पे यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं या फिर कंट्रोल एफ आप कर सकते हैं। आप अप्लाई filter में जैसे ही क्लिक करेंगे वो आपको पूछेगा आपको जो भी याद है आप वहाँ पे टाइप कर लीजिए, चाहे वो तीन वर्ड का हो, चार वर्ड का हो या पांच वर्ड का हो, आपको कुछ भी अगर याद है आप उसमें टाइप कीजिए, Tally आपको सर्च करके देगा। तो जैसे कि मैंने कहा मुझे सिर्फ पता है कि डीटीडीसी कोरियर से गया था और कौन सी एंट्री थी, क्या था, मुझे कुछ भी याद नहीं है। तो मैं यहाँ पे डीटीडीसी एंटर किया और इसको एंटर कर दिया। जैसे ही मैं एंटर करता हूँ वो मुझे जो भी एंट्रीज हैं उसमें से filter करके अप्रैल और महीने का मंथ में आपको बता दिया इतनी सारी एंट्रीज हैं। आपका पहले का आप स्क्रीन देख लीजिए और अभी का स्क्रीन देख लीजिए। पहले कैसे आता था, जैसे ही मैं इसको एस्केप करता हूँ देखिए मेरा यहाँ पे सितंबर महीने में भी कुछ एंट्रीज दिखाती है, <clears throat> जुलाई में भी दिखा रहा है, जून, मई में और अप्रैल में। बट जब मैं यहाँ filter लगाया और यहाँ पे टाइप किया DTDC enter, तो मुझे ओनली अप्रैल और मई महीने का एंट्री दिखाया। अब इतना तो कंफर्म हो गया कि DTDC को लेके मैं सिर्फ अप्रैल और मई महीने में ही कुछ एंट्री शायद किया हूँ।
अब उतना तो हिंट हो गया कि एक साल के अंदर सिर्फ अप्रैल और मई में ही ऐसी एंट्रीज हैं जिसमें DTDC मैंने एंटर किया है, चाहे वो कहीं पे भी हो। अब मैं सपोज अप्रैल महीने में एंटर करता हूं तो देखिए अगर एक ही एंट्री में डाले हैं तो वो एक ही एंट्री रिफ्लेक्ट करेगा, और हो सकता है अप्रैल में चार पांच एंट्रीज में आपने DTDC नाम से कुछ भी टाइप किया है वहां पे भी दिखा देगा। अब मैं देखना चाहता हूं ये DTDC actually है क्या, क्या मैं इसको नैरेशन में लिखा था, क्या मैं इसको किसी फील्ड में मेंशन किया था, तो उसको चेक करने के लिए आइदर आप एंटर करके भी देख सकते हैं या आप उसके जस्ट नीचे अप्लाई filter के जस्ट नीचे ऑल्ट एफ filter डिटेल्स में क्लिक कर सकते हैं। आप जैसे ही filter डिटेल्स में क्लिक करेंगे आपको ये दिखा देगा पर्टिकुलर इस वाउचर नंबर पे carrier name agent DTDC deliver containing DTDC। That means आप Tally के फील्ड में जहां पे हम लोग इंफॉर्मेशन डालते हैं डिस्पैच डिटेल्स, वहां पे आपने DTDC डाला हुआ है। अगर मैं इस एंट्री को ओपन करके दिखा दूं तो देखिए पार्टी नेम में मिलन, मिलन में एंटर करते ही मुझे यहाँ पे राइट हैंड साइड आपको दिखा दिया कि आपने DTDC यहाँ पे मेंशन किया है। मैंने क्या सर्च किया, DTDC, बस उसी को लेके वो सर्च कर दिया। फ्रेंड्स है ये इजी, आप कहीं पे भी कुछ भी टाइप करेंगे, चाहे वो नैरेशन में हो चाहे डिस्पैच डिटेल्स में हो, कुछ भी अगर आप टाइप करेंगे ना ये आपको ओपन करके दिखा देगा। सेम एक और एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज मेरे पास कोई भी एक ओनर आता है या कोई कस्टमर आता है या कोई गाड़ी वाला आता है, बोलता है आपने मेरे गाड़ी में एक माल भेजा था और उसका वैल्यू कितना है या वो किस कस्टमर कस्टमर का था, मुझे वो जानना है, तो काइंडली मुझे हेल्प कीजिए, मुझे कुछ भी याद नहीं है, सिर्फ मेरे को मेरा गाड़ी नंबर ही याद है, इसके अलावा मेरे पास कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है। क्या आप मेरे को हेल्प कर सकते हैं? ज़रूर हेल्प कर सकते हैं। अगर आप नया रिलीज़ यूज़ कर रहे हैं Tally प्राइम का 3.0.1, देन आप filter करके कुछ भी सर्च कर सकते हैं अगर वो पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन उस एंट्री पे है तो। तो सपोज अभी मेरे पास एक चैलेंज क्या है कि व्हीकल नंबर मुझे सर्च करना है, तो मैं क्या करूंगा, अगर कोई भी मंथ मुझे पता है मैं डायरेक्ट उस मंथ में भी जा सकता हूं, आइदर मैं यहाँ अप्लाई filter करके गाड़ी का नंबर पूछ लूँगा। इंफॉर्मेशन के लिए गाड़ी का पूरा नंबर होने से भी अच्छा है, या फिर जो नंबर वो बता रहे हैं उससे भी मैं सर्च कर सकता हूँ। सपोज उन्होंने बताया 2825, ये मेरा गाड़ी नंबर है, एंटर। जैसे ही मैं 2825 एंटर करता हूँ तो देखिए मुझे बता रहा है अप्रैल महीने में एक एंट्री हुई है उस 2825 को लेके। वो 2825 वैल्यू भी हो सकता है, वो 2825 वाउचर नंबर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है फ्रेंड्स। तो अब मैं एंटर करता हूँ तो देखिए मुझे बता रहा है एक सेल्स एंट्री हुआ है 15 तारीख को पूजा होम अप्लायंस को लेके। अब ये 2825 क्या है हमको नहीं पता, चलिए देखते हैं क्या है। अगेन यहाँ पे मैं filter डिटेल्स डालता हूँ। जैसे ही filter डिटेल्स डाला तो यहाँ बता दिया एक मोटर व्हीकल नंबर आपने डाला है 2825। फ्रेंड्स, उन्होंने जो पूछा कि मेरे को गाड़ी का नंबर याद है, अब देखिए गाड़ी के नंबर के हिसाब से निकल गया। अगर मैं इस एंट्रीज को ओपन करूं तो यहाँ पे देखिए 2825 यहाँ पे मेंशन हुआ है। उन्होंने गाड़ी का पूरा इन्फॉर्मेशन नहीं बताया, उन्होंने बताया सिर्फ 2825 उनको याद है और 2825 को लेके मैं वो एंट्रीज को ओपन कर सकता हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताइए। और इसमें और एक इंटरेस्टिंग चीज़ मुझे अचानक से याद आ रहा है, मैं वो भी आपको बता देता हूँ। सपोज़ मुझे अगर देखना है, मैं उसको एंट्री भी नहीं किया हूँ, फिर भी मुझे सर्च करना है कि मेरे यहाँ पे संडेज को कितनी एंट्रीज होती हैं, संडे के दिन कौन-कौन एंट्री कर रहा है, मुझे वो भी सर्च करना है। तो वो भी हम सर्च कर सकते हैं। अप्लाई filter में आना है, आपको सिर्फ संडे टाइप करना है, एंटर। तो संडे जैसे ही आप टाइप करते हैं, संडे रिलेटेड कौन-कौन सा डेज में एंट्री हुई है वो सारी एंट्री यहाँ पे ओपन हो गई। आप एंटर करके देख सकते हैं 24 अप्रैल आपका एक संडे हो सकता है। फिर उसके बाद मई महीने में 1 तारीख, 8 तारीख, 15 तारीख, 22 तारीख, ये आपके संडेज हैं। आप चाहें तो इसको ट्रैक कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। तो Tally इतना इंटेलिजेंट है कि आप जो टाइप करेंगे उसके रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको सर्च करेगा। अब आप बताएंगे हमने तो किसी भी एंट्री पे संडे नहीं मेंशन किया है, बट संडे जो डेट है उस मंथ का वो डेट को यूज़ कर रहा है। तो डेट तो हम मेंशन करते ही हैं वाउचर एंट्री में, तो इसीलिए उस डेट को उसने सर्च किया। फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा ज़रूर हमको कमेंट कीजिए। आपको किस किस तरह का वीडियो और चाहिए हमको वो भी बताइए। हम डिफ़ॉल्ट Tally पे भी हम वीडियोस बनाते हैं, कस्टमाइज वीडियोस भी हम लोग बनाते हैं, और जो हमको लगता है ये यूज़फुल है हम उस वीडियो को आप तक लेके आते हैं। फ्रेंड्स, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ हमारे वीडियो को subscribe कीजिए। Till then, thank you.